हेलो फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel B S A tricky classes पे। आज हम लोग रेलवे ग्रुप डी और रेलवे एनटीपीसी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए रेलवे के एग्जाम्स में बार-बार पूछे जाने वाले साइंस के महत्वपूर्ण संभावित सवालों को डिस्कस करेंगे, ताकि आप आने वाले रेलवे ग्रुप डी और रेलवे एनटीपीसी जैसे एग्जाम्स में अच्छा स्कोर करके सफलता प्राप्त कर सकें। तो देखते हैं आज का हमारा पहला सवाल क्या है। पहला सवाल है, लार्जेस्ट मैमल कौन सा है, यानी विशालकाय स्तनधारी कौन सा है। तो आपको पता होगा, बहुत आसान सवाल है। तो जो भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं सवाल का फटाफट कमेंट करेंगे। अगर आपको आंसर नहीं भी पता होगा तो आप कमेंट करेंगे, उससे आपको सीखने को मिलेगा। ठीक है, एग्जाम में गलती करने से बढ़िया आप यहाँ गलती करेंगे। और जो भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं उनसे ये भी आग्रह करेंगे, प्लीज़ आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ठीक है, तो आज का हमारा पहला सवाल क्या है, विशालकाय स्तनधारी कौन सा है। तो आप सभी जानते हैं वेल जो है ये विशालकाय यानी लार्जेस्ट मैमल कौन है, याद रखेंगे वेल है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं, आसान सा सवाल था। तो bark of this tree is used as a condiment, मतलब कौन सा ऐसा पेड़ है जिसके छाल का उपयोग मसाला बनाने के लिए किया जाता है। इस पेड़ की छाल मसाले के रूप में प्रयोग की जाती है। तो bark of this tree is used as a condiment, तो आपको आंसर करना है किस पेड़ का छाल का उपयोग मसाला बनाने के लिए किया जाता है। तो आप सभी जानते होंगे चिनामोन, चिनामोन यानी दालचीनी का उपयोग जो होता है वो मसाला के रूप में किया जाता है, यानी खाने को स्वादिष्ट बनाने के लिए चिनामोन का उपयोग किया जाता है, याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या है। अगला सवाल है BT seed is associated with, BT seed जो है वो किससे संबंधित है। तो आपको कमेंट करना है बीटी सीड किससे संबंधित है। सबसे पहले आप जानते होंगे बीटी का फुल फॉर्म क्या होता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है बीटी का फुल फॉर्म। तो सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है कि बीटी का फुल फॉर्म क्या होगा। तो याद रखेंगे बीटी का फुल फॉर्म आप याद रख लेंगे इसको बेसिलस, याद रखेंगे बीटी का फुल फॉर्म होता है बेसिलस। ठीक है, इसके अलावा बेसिलस थ्यूरेन, थ्यूरेनजेनिसिस, बेसिलस थ्यूरेनजेनिसिस। ठीक है, तो थोड़ा सा नाम टफ है लेकिन याद रखेंगे बीटी का फुल फॉर्म क्या है, बेसिलस थ्यूरेनजेनिसिस। ठीक है, याद रखना है बीटी का फुल फॉर्म है बेसिलस थ्यूरेनजेनिसिस। अब ये किससे संबंधित है, कॉटन से संबंधित है। आप लोग जानते होंगे बीटी कॉटन बोला जाता है, तो याद रखेंगे बीटी का फुल फॉर्म होता है बेसिलस थ्यूरेनजेनिसिस और बीटी जो है वो कपास से संबंधित है। तो याद रखेंगे अब ये होता क्या है, तो बीटी कपास अनुवांशिकी परिवर्तित कपास का एक फसल है जिसमें बैसिलस थ्यूरेनजेनिसिस बैक्टीरिया का एक या दो जीन को फसल के बीज में डाल दिया जाता है। अब वही बीज क्या करता है, यानी वो जो बैक्टीरिया है वो क्या करता है, बीज के अंदर क्रिस्टल प्रोटीन का निर्माण करता है और उसी क्रिस्टल प्रोटीन के निर्माण के कारण वहाँ से एक विषैला पदार्थ निकलता है जो कीट वगैरह को मारने का काम करता है। तो याद रखेंगे बीटी कपास अनुवांशिकी परिवर्तित कपास का एक फसल है जिसमें बैसिलस थ्यूरेनजेनेसिस बैक्टीरिया के एक या दो जीन को फसल के बीज में अनुवांशिकी अभियांत्रिकीय तकनीक के तकनीक के द्वारा बीज में डाल दिया जाता है, जो पौधे के अंदर क्रिस्टल प्रोटीन उत्पन्न करता है जिससे विषैला पदार्थ निकलता है और वो कीट को मारने का काम करता है। तो ये है बीटी कॉटन। अब बीटी कॉटन का वानस्पतिक नाम अगर आपसे पूछ देगा तो ये भी आप याद रखेंगे, बीटी कॉटन का वानस्पतिक नाम क्या होता है, तो याद रखेंगे गॉसी गॉसिपियम। याद रखेंगे बीटी कॉटन का वानस्पतिक नाम है गॉसिपियम, ठीक है, हर्बेसियम। याद रखेंगे बीटी कॉटन का वानस्पतिक नाम क्या है, तो गॉसिपियम हर्बेसियम, ठीक है। और बीटी का अगर फुल फॉर्म बोलेगा तो बेसिलस थ्यूरेनजेनेसिस बीटी का फुल फॉर्म होता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए, तो वीडियो अगर पसंद आ रहा होगा तो उम्मीद करेंगे आप भी अपना प्यार बनाए रखेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और वीडियो को लाइक करेंगे ताकि हमें भी थोड़ा अच्छा लगे, हमें भी खुशी मिले। अगला सवाल है, the longest bone in the human body is. मानव शरीर का सबसे लंबा जो अस्थि है, हड्डी है, बोन है, उसको क्या कहा जाता है? तो बहुत आसान सवाल है, आप लोग जानते होंगे, इसका आंसर आप कमेंट करेंगे। तो मनुष्य के शरीर का सबसे छोटा हड्डी अगर आपसे पूछता है, स्मॉलेस्ट बोन पूछता है, तो ये भी आपको याद रखना है। स्मॉलेस्ट बोन अगर आपसे पूछेगा तो याद रखेंगे स्मॉलेस्ट बोन कहाँ होता है, कान में होता है। और स्मॉलेस्ट बोन को क्या कहा जाता है, स्टेपस कहा जाता है। याद रखेंगे स्टेपस जो है ये सबसे छोटा टी है यहाँ पे, ठीक है। स्टेपस जो है ये हमारे शरीर का सबसे छोटा बोन है जो कि कान में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? स्मॉलेस्ट बोन जो है कान में पाया जाता है। नाम क्या है? स्टेपस बोन है। याद रखेंगे कान में तीन प्रकार का बोन पाया जाता है। कौन कौन का कौन कौन सा बोन पाया जाता है कान में, इसको अच्छे से लिख देते हैं। अगर आपसे पूछेगा कान में कौन कौन सा बोन पाया जाता है तो कान में तीन प्रकार का बोन पाया जाता है। एक होता है इनकस, याद रखेंगे कान में कौन कौन सा बोन होता है, एक होता है इनकस बोन होता है कान में। इसके बाद मेल, मेलियस बोन होता है, याद रखेंगे मेलियस बोन कहाँ होता है, ये भी कान में होता है। इसके अलावा स्टेपस, जो स्टेपस पढ़े ये सबसे छोटा बोन है, ये भी कान में होता है। तो याद रखेंगे कान में तीन प्रकार का बोन होता है, इनकस, मैलियस और स्टेपस, ये तीनों बोन कान में होता है। और हमारे शरीर का सबसे छोटा बोन बोलेगा तो स्टेपस सबसे छोटा बोन है। और हमारे शरीर का सबसे बड़ा बोन बोलेगा बोन बोलेगा तो आप जानते हैं फीमर हमारे शरीर का सबसे बड़ा बोन है। तो याद रखना है फीमर बोन कहाँ होता है, तो जांघ में पाया जाता है, जांघ में सबसे बड़ा हड्डी फीमर स्थित होता है। इसके अलावा आप जानते होंगे कि मनुष्य के शरीर में बाल्यावस्था में 208 हड्डी होता है। बाल्यावस्था में कितना हड्डी होता है, 208 हड्डी होता है। लेकिन मनुष्य के शरीर में कुल कितना हड्डी होता है, तो 206 हड्डी होता है, ठीक है। याद रखना है मनुष्य के शरीर में कितना हड्डी होता है, तो 206 हड्डी होता है। इसके अलावा आपसे कुछ क्वेश्चन यहाँ पे पूछ सकता है, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं।
ठीक है, कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछ सकता है कि हमारा जो कपाल है उसमें कितना हड्डी होता है, तो कपाल में कितना हड्डी होता है, तो आप याद रखेंगे कपाल में आठ हड्डी होता है, कपाल में आठ बोन होता है। फेशियल में कितना हड्डी होता है ये भी पूछ सकता है, फेशियल में टोटल कितना हड्डी होता है, तो फेशियल में टोटल फोर्टीन हड्डी होता है, याद रखेंगे फेशियल में टोटल फोर्टीन हड्डी होता है, ठीक है। और कान अगर पूछ देगा कान में कितना हड्डी होता है, तो कान में याद रखेंगे छः हड्डी होता है, कान में टोटल कितना हड्डी होता है, छः हड्डी होता है, ये याद रखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछता है कि कान का सबसे छोटा हड्डी, तो हम लोग अभी तुरंत देखें कान में तीन प्रकार का हड्डी होता है और सबसे छोटा होता है स्टेपस हड्डी, ठीक है। इसके अलावा अगर आपसे पूछेगा आ, कार्पस, अगर आपसे पूछेगा कार्पल्स, कार्पल्स हड्डी कहाँ पाया जाता है, तो कमेंट करेंगे कार्पल्स हड्डी कहाँ पाया जाता है, ठीक है। कार्पल्स हड्डी याद रखेंगे कलाई में पाया जाता है। तो अगर आपसे पूछता है कार्पल्स बोन कहाँ पाया जाता है, तो याद रखेंगे ये बोन है कार्पल्स बोन कहाँ पाया जाता है, तो याद रखेंगे कार्पल्स बोन जो है ये कहाँ पाया जाता है, कलाई में पाया जाता है। हथेली में क्या पाया जाता है, तो मेटाकार्पल्स, तो कार्पल्स कलाई में और मेटाकार्पल्स हथेली में, तो या ये भी याद रखेंगे मेटा, ठीक है, मेटाकार्पल्स आप अच्छे से लिख लीजिएगा। मेटाकार्पल्स हड्डी कहाँ पाया जाता है, तो मेटाकार्पल्स बोन जो होगा ये कहाँ पाया जाएगा, तो याद रखेंगे मेटाकार्पल्स बोन जो होगा ये आपका हथेली में पाया जाता है, मेटाकार्पल्स बोन, ठीक है। हथेली में क्या पाया जाता है, मेटाकार्पल्स बोन पाया जाता है, ठीक है। जांग में फीवर पाया जाता है। अब टीबिया और फिबुला कहाँ पाया जाता है, ये आपको कमेंट करना है कि टीबिया और फिबुला दो हड्डी है ना, ये दोनों हड्डी कहाँ पाया जाता है आप कमेंट करेंगे। अगर आपसे पूछता है पटेला हड्डी कहाँ पाया जाता है, पटेला बोन, बोन हड्डी का नाम है पटेला, तो पटेला बोन्स कहाँ पाया जाता है, तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट है, घुटना में याद रखेंगे, घुटना में पटेला बोन्स पाया जाता है। पटेला बोन्स कहाँ पाया जाता है, घुटना में पाया जाता है। टार्सल बोन कहाँ पाया जाता है, इंपॉर्टेंट है ये सब। टार्सल बोन कहाँ पाया जाता है, ये टॉ है, ठीक है। टार्सल बोन कहाँ पाया जाता है, तो याद रखेंगे टार्सल बोन जो होगा टखना में पाया जाएगा, टार्सल बोन, ठीक है। टार्सल बोन कहाँ पाया जाएगा, टखना में पाया जाता है, ठीक है। तो आपको कमेंट करना है टी टीबिया और फिबुला बोन कहाँ पाया जाता है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया होगा कि मानव शरीर का सबसे बड़ा अस्थि जो है वो क्या है, उरु अस्थि है, यानी फीमर है, जो कि जांघ में पाया जाता है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। उम्मीद करेंगे जो बच्चे मुझे सपोर्ट कर रहे हैं उन सभी का तहे दिल से धन्यवाद, और जो बच्चे रेगुलर कमेंट करते हैं और वीडियो को देखते हैं, ठीक है, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। अगला सवाल है iodoform is used as an, iodoform का उपयोग जो है किस रूप में किया जाता है, तो आयोडोफॉर्म का उपयोग किस रूप में किया जाता है ये आपको कमेंट करना है। आयोडोफॉर्म का फॉर्मूला क्या होता है, सी एच आई थ्री, याद रखेंगे। आयोडोफॉर्म का रासायनिक सूत्र क्या होता है, सी एच आई थ्री होता है, याद रखेंगे। आयोडोफॉर्म का सूत्र होता है सी एच आई थ्री। अब आयोडोफॉर्म बनता कैसे है, तो याद रखेंगे अल्कोहल या एसीटोन में थोड़ा सा आयोडीन मिलाने पर आयोडोफॉर्म बन जाएगा, यानी अल्कोहल और एसीटोन में क्या करते हैं, आयोडीन मिला देते हैं और आयोडीन मिलाकर अल्कोहल और एसीटोन में आयोडीन मिलाकर हम क्या बनाते हैं, आयोडोफॉर्म बनाते हैं। आयोडोफॉर्म का उपयोग कीटाणुनाशक गुणों के कारण घाव पर लगाने में होता है। यानी याद रखेंगे आयोडोफॉर्म जो है वो कीटाणुनाशक है, कीटाणु को मारता है, तो इसलिए आयोडोफॉर्म कीटाणुनाशक होता है, इसलिए घाव पर हम लोग क्या करते हैं, आयोडोफॉर्म का उपयोग करते हैं, याद रखेंगे। और इसका उपयोग जो होता है, कुछ बच्चे कमेंट कर रहे हैं ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, याद रखेंगे। आयोडोफॉर्म का उपयोग एंटीसेप्टिक यानी प्रतिरोधी के रूप में किया जाता है। क्यों? क्योंकि आयोडोफॉर्म जो है वो सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकता है, साथ ही सूक्ष्म जीवों को मारने का काम करता है। तो याद रखेंगे आयोडोफॉर्म का फॉर्मूला क्या होगा, C H I three. Iodoform बनता कैसे है, तो अल्कोहल या एसीटोन में थोड़ा सा आयोडीन मिलाने पर हम आयोडोफॉर्म बना सकते हैं। आयोडोफॉर्म का जो गुण होता है वो कीटाणुनाशक होता है, कीटाणु को मारने वाला होता है, इसलिए आयोडोफॉर्म को हम लोग घाव वगैरह में लगाते हैं और आयोडोफॉर्म का उपयोग एंटीसेप्टिक के रूप में करते हैं। आयोडोफॉर्म सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकता है या फिर विनाश करता है। चलिए समझ में आया होगा, उम्मीद करेंगे आपको समझ में आया होगा, तो आप भी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे। अगला सवाल, an example of false fruit, मतलब आभासी फल या अवास्तविक फल, असत्य फल का आपको एग्जाम्पल देना है कि इनमें से कौन सा होगा जो असत्य फल होगा, फॉल्स फ्रूट होगा। ठीक है, तो चार ऑप्शन दिया गया है, कमेंट करेंगे आप। सबसे पहले फॉल्स फ्रूट होता क्या है ये जानना जरूरी है, तो याद रखेंगे फॉल्स फ्रूट होता क्या है। तो कुछ फलों के निर्माण में बाह्य दलपुंज, दलपुंज या पुष्पासन आदि भाग लेते हैं, तो वैसे फलों को क्या कहा जाता है, फॉल्स फ्रूट या असत्य फ्रूट कहा जाता है। याद रखेंगे कुछ फलों के निर्माण में बाह्य दलपुंज, दलपुंज या पुष्पासन भाग लेते हैं और ऐसे फलों को असत्य फल या फिर फॉल्स फ्रूट कहा जाता है। एग्जाम एग्जाम्पल अगर आपसे पूछेगा फॉल्स फ्रूट का या आभासी फल का या असत्य फल का, तो क्या होगा, एप्पल होगा। कुछ बच्चे बिल्कुल सही कर रहे हैं ऑप्शन नंबर ए, एप्पल जो होगा वो असत्य फल होगा। साथ में कटहल, एप्पल और कटहल ये दोनों क्या है, फॉल्स फ्रूट का एग्जाम्पल होगा, असत्य फल का एग्जाम्पल होगा। याद रखेंगे एप्पल और कटहल जो है ये असत्य फल का एग्जाम्पल है। अब अगर आपसे पूछेगा एप्पल का खाने योग्य भाग कौन सा होता है, यानी एप्पल का कौन सा पार्ट खाते हैं, तो याद रखना है थैलेमस खाते हैं। थैलेमस को हिंदी में कहा जाता है पुष्पासन। तो याद रखेंगे एप्पल का खाने योग्य भाग कौन सा होता है, पुष्पासन होता है। एप्पल का खाने योग्य भाग पुष्पासन। इसके अलावा नाशपाती, नाशपाती का भी खाने योग्य भाग जो होता है वो होता है पुष्पासन। तो याद रखेंगे एप्पल और नाशपाती दोनों का खाने योग्य भाग जो होगा वो होगा पुष्पासन। आम लिखा हुआ है यहाँ पे, आम का खाने खाने योग्य भाग बोलेगा तो मध्य फलभित्ति। याद रखेंगे आम का खाने योग्य भाग कौन सा होगा, मध्य फलभित्ति। आम का खाने योग्य भाग है मध्य फल भित्ति, इंपॉर्टेंट सवाल है। इसके अलावा अमरूद है, गुआवा लिखा हुआ है, इसको भी देख लेते हैं। गुआवा का खाने योग्य भाग कौन सा है, तो गुआवा का याद रखेंगे फल भित्ति है। गुआवा का खाने योग्य भाग क्या है, फल भित्ति, यानी फल भित्ति जो है वो किसका खाया जाता है, अमरूद का फल भित्ति खाया जाता है। साथ में बीजांडसन, बीज वगैरह जो होता है उसको भी खाया जाता है ना, तो फल भित्ति और बीजांडसन, ठीक है, ये खाया जाता है अमरूद का, ठीक है, अमरूद का खाने योग्य भाग ये है। इसके अलावा अंगूर का बोलेगा तो अंगूर का भी फल भित्ति और बीजांडसन खाया जाता है। पपीता का क्या होता है, मध्य फल भित्ति खाया जाता है। नारियल का क्या खाया जाता है, तो आप कमेंट करेंगे नारियल का कौन सा भाग खाया जाता है, ये हम लोग पढ़े भी हैं पिछले वीडियो में। तो नारियल का खा, खाने योग्य भाग क्या होता है, भ्रूणपोष, याद रखेंगे इंपॉर्टेंट सवाल है। नारियल का खाने योग्य भाग क्या है, भ्रूणपोष है, ठीक है, इंपॉर्टेंट सवाल है। टमाटर का पूछेगा, जैसे यहाँ ऑप्शन में ही लिखा है टमाटर, तो टमाटर का खाने योग्य भाग क्या होगा, फल भित्ति, याद रखेंगे टमाटर का खाने योग्य भाग जो होगा वो होगा फल भित्ति और साथ साथ बीजांडसन, क्योंकि बीज भी होता है टमाटर में, आप जानते ही हैं। तो फल भित्ति व बीजांडसन खाने योग्य भाग किसका होगा, टमाटर का। तो फल भित्ति और बीजांडसन किसका किसका खाया जाता है, एक बार फिर से देख लीजिए, फल भित्ति और बीजांडसन किसका खाया जाएगा, तो याद रखना है फल भित्ति और बीजांडसन टमाटर का खाया जाता है, ठीक है, साथ में अमरूद का खाया जाता है, यानी इसका गुआवा का खाया जाता है, यहाँ लिखा ही है, साथ में अंगूर का खाया जाता है, ठीक है। तो अंगूर, गुआवा, टोमेटो, इसका क्या खाया जाता है, फल भित्ति और बीजांडसन खाया जाता है, ठीक है, समझ में आया। उम्मीद करेंगे आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा, तो आप भी वीडियो को उसी प्रकार लाइक और शेयर जरूर करेंगे। अगला है, अगर आपसे पूछेगा लीची का कौन सा भाग खाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे लीची का खाने योग्य भाग होता है एरिल, याद रखेंगे लीची का खाने योग्य भाग क्या है, एरिल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। लीची का खाने योग्य भाग क्या है, एरिल है, ठीक है। अब अगर आपसे चना का पूछेगा, चना का खाने योग्य भाग क्या है, तो याद रखेंगे बीज पत्र, इसको मिटा लेते हैं, याद रखेंगे बीज पत्र और भ्रूण किसका खाया जाता है, बीज पत्र और भ्रूण खाया जाता है, किस किस का, तो आप रिलेट करके याद रखेंगे बीज पत्र और भ्रूण किसका खाया जाता है, तो बीज पत्र और भ्रूण जो होगा ये आपका चना का खाया जाता है। एक तो चना का बीज पत्र और भ्रूण खाया जाता है, दूसरा मूंगफली का भी सेम चीज़ है, तो याद रखेंगे मूंगफली और बीज, सॉरी मूंगफली और चना दोनों का बीज पत्र और भ्रूण खाया जाता है, ठीक है। कटहल का पूछेगा तो परिदल पुंज व बीज खाया जाता है। अनानास का पूछेगा तो परिदल पुंज खाया जाता है। और नारंगी का अगर आपसे पूछ लेगा, ये भी इंपॉर्टेंट है, नारंगी का खाने योग्य भाग आपसे पूछेगा तो याद रखेंगे नारंगी का जो खाने योग्य भाग होता है वो जूसी हेयर होता है, याद रखेंगे थोड़ा सा टफ हो सकता है, तो नारंगी का खाने योग्य भाग जो होता है वो जूसी हेयर होता है। तो उम्मीद करेंगे वीडियो आपको पसंद आ रहा होगा, तो आप भी वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो पे कमेंट करेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि असत्य फल का एग्जाम्पल क्या होगा, कटहल होगा और दूसरा क्या होगा, सेब होगा, ठीक है। अगला सवाल है the vector of disease sleeping sickness. Sleeping sickness यानी सोने का जो बीमारी है उस उसका वेक्टर कौन है, उसका वाहक कौन है, यानी निद्रालु व्याधि रोग का वाहक कौन है, ये आपसे पूछ रहा है। तो हम लोग इसको पिछले वीडियो में ही देखे हैं, आप कमेंट करेंगे इसका आंसर क्या होगा। यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है, देखिए सैंड फ्लाई। सैंड फ्लाई यानी बालू मच्छी मक्खी बोला जाता है इसको, या फिर सिकता मक्खी भी कहा जाता है। सैंड फ्लाई के कारण क्या होता है, कालाजार होता है। सैंड फ्लाई के कारण क्या होता है, कालाजार बीमारी होता है। तो आपसे पूछेगा कालाजार बीमारी का वाहक कौन है, तो सैंड फ्लाई है, यानी सिकता मक्खी यानी बालू मक्खी है। अब सैंड फ्लाई क्या करता है, यानी कालाजार में होता क्या है, तो बोन मेरो प्रभावित होता है, याद रखेंगे बोन मेरो अस्थि मज्जा प्रभावित होता है। तो आपसे पूछेगा का, कालाजार में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो याद रखेंगे कालाजार में बोन मेरो प्रभावित होता है और कालाजार सैंड फ्लाई मक्खी के कारण होता है। इसके अलावा इससे पूछ सकता है कि कालाजार कौन सा प्रोटोजोआ के कारण होता है, ये भी पूछ सकता है। तो आप लोग जानते होंगे लिस, लिस्मेनिया डोनावानी प्रोटोजोआ के कारण होता है। तो याद रखेंगे कालाजार किससे होता है, लिस्मेनिया डोनावानी प्रोटोजोआ, लिख देते हैं डोनावानी प्रोटोजोआ, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से लिखिएगा, पुराना वीडियो में भी किया हुआ है, हम लोग डिस्कस कर चुके हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि सर समझ में नहीं आ रहा है, है ना, या सर ख़राब लिख दिए, तो क्योंकि मिटाएंगे तो आप जान रहे हैं आपको बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। लिस्मेनिया डोनावानी प्रोटोजोआ के कारण क्या होता है, तो आप सुन सुन के नोट करेंगे। लिस्मेनिया डोनावानी प्रोटोजोआ के कारण क्या होता है, याद रखेंगे कालाजार बीमारी होता है और कालाजार बोन मेरो को प्रभावित करता है और ये सैंड फ्लाई मक्खी के कारण होता है। लेकिन आपसे पूछ रहा है कि निद्रालु व्याधि रोग यानी स्लीपिंग सिकनेस किससे होता है, तो याद रखना है स्लीपिंग सिकनेस जो है वो सीसी मक्खी के द्वारा होता है। तो सही आंसर क्या होगा, स्लीपिंग सिकनेस किससे होता है, सीसी मक्खी के कारण होता है। अब थोड़ा सा इसको मिटा लेते हैं। तो स्लीपिंग सिकनेस जो है वो सीसी मक्खी के कारण होता होता है, ठीक है। लेकिन आपको पूछेगा स्लीपिंग सिकनेस यानी निद्रालु व्याधि रोग या फिर स्लीपिंग सिकनेस किस भाग को प्रभावित करता है, किस अंग को प्रभावित करता है, तो याद रखेंगे ये ब्रेन को प्रभावित करता है। स्लीपिंग सिकनेस जो है ये ब्रेन को प्रभावित करता है, इसमें आदमी को बहुत ज़्यादा नींद आता है, इतना ज़्यादा नींद आता है कि उसको उसके शरीर पर कंट्रोल नहीं होता है, ठीक है। और ये किसके कारण होता है, सीसी फ्लाई, सीसी मक्खी के कारण होता है। अब प्रोटोजोआ अगर आपसे पूछ देगा इसका प्रोटोजोआ कौन सा है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि कौन सा प्रोटोजोआ के कारण स्लीपिंग सिकनेस होता है, तो याद रखेंगे ट्रिपनोसोमा, इंपॉर्टेंट है ट्रिपनोसोमा, याद रखेंगे ट्रिपनोसोमा प्रोटोजोआ के कारण क्या होता है, स्लीपिंग सिकनेस होता है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, ट्रिपनोसोमा सोमा प्रोटोजोआ के कारण क्या होगा, आपका स्लीपिंग सिकनेस होता है और ये ब्रेन को प्रभावित करता है और सीसी मक्खी के कारण ये होता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, the normal body temperature of human being is, यानी मानव के शरीर का सामान्य ताप होता है, मानव के शरीर का नॉर्मल टेम्परेचर कितना होता है, तो आप सभी को पता होगा, आप कमेंट करेंगे। सैंतीस डिग्री सेल्सियस जो है वो मानव के शरीर का आपका क्या होता है, नॉर्मल टेम्परेचर होता है, या फिर 310 केल्विन भी बोल सकते हैं, यानी याद रखेंगे 310 केल्विन या फिर 37 डिग्री सी या फिर अंठानवे पॉइंट चार डिग्री फारेनहाइट। याद रखेंगे मानव के शरीर का जो नॉर्मल टेम्परेचर होता है वो अंठानवे पॉइंट चार डिग्री फारेनहाइट या फिर 310 केल्विन या फिर 37 डिग्री सेल्सियस होता है। तो याद रखना ऑप्शन के अनुसार आपको जाना है, जिस प्रकार ऑप्शन में दिया रहेगा उसी हिसाब से आपको आंसर करना होगा, ठीक है। अगला सवाल है, an insect catching plant is, मतलब ऐसा पौधा जो कि कीड़ा को मारता है, कीड़ा को पकड़ता है, उसके बारे में आपको बताना है। कौन सा पौधा कीट पकड़ता है, कीटों का भक्षण करता है, कीट को मार के खाता है, उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो आप सभी जानते होंगे इसका आंसर क्या होगा, पीचर प्लांट आप लोग सुने होंगे, लेकिन यहाँ पे पीचर प्लांट ऑप्शन नहीं है, याद रखेंगे पीचर प्लांट। एक तो ऐसे एग्जाम में देता है पीचर प्लांट दे देगा एग्जाम्पल में, तो बढ़िया बात है, पीचर प्लांट देगा तो आप आसानी से पढ़े होंगे, आंसर कर देंगे। या फिर इसी को घटपर्णी भी कहा जाता है, ठीक है। तो घटपर्णी भी बहुत सारे बच्चे जानते होंगे, घटपर्णी जो है इसी को कहा जाता है। तो पीचर प्लांट बोलेगा या घटपर्णी बोलेगा, ठीक है। या फिर इसी को क्या कहा जाता है, नेप, नेपे, नेपेंथेंस कहा जाता है, ठीक है, नेपेंथेंस कहा जाता है। तो याद रखेंगे घटपर्णी, पिचर प्लांट या नेपेंथिस, ठीक है, नेपेंथिस ये जो है ये क्या करता है, ऐसा पौधा है जो कीट को मारने का काम करता है। तो याद रखेंगे, आपसे क्वेश्चन पूछेगा कौन सा पौधा है जो कीट को पकड़ता है, तो याद रखेंगे घटपर्णी, पिचर प्लांट या फिर नेपेंथिस। नेपेंथिस क्या करता है, कीड़ा मकोड़ा को पकड़ता है और उसको मारने का काम करता है। अब ये जो नेपेंथेस या घटपर्णी या जो पिचर प्लांट है ये कहाँ पे पाया जाता है, तो याद रखेंगे असम में गारो और खासी पहाड़ियाँ हैं, वहाँ पे क्या होगा आपका पिचर प्लांट या घटपर्णी पाया जाता है। तो आपको यहाँ से ये भी चीज़ समझ में आया होगा कि गारो और खासी पहाड़ियाँ कहाँ है, असम में है। गारो और खासी जनजाति कहाँ पे है, ये भी असम में है। याद रखेंगे गारो खासी जनजाति असम में है और गारो खासी पहाड़ियाँ असम में है, और असम के गारो खासी पहाड़ियाँ में पिचर प्लांट या फिर घटपर्णी या फिर नेपेंथस नाम का जो कीटभक्षी पौधा है वो पाया जाता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं, उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगला सवाल है, scurvy is caused due to the deficiency of dash. Scurvy जो होता है वो किसकी कमी के कारण होता है? तो काफ़ी आसान सवाल है, कमेंट करेंगे स्कर्वी किसकी कमी के कारण होता है। तो आप सभी जानते होंगे स्कर्वी जो होगा वो किसकी कमी से होगा, फटाफट कमेंट करेंगे, आसान सा सवाल है, स्कर्वी किसकी कमी से होगा। ठीक है, तो स्कर्वी जो है वो विटामिन सी की कमी से होगा, याद रखेंगे स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होगा। स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होता है। विटामिन सी को क्या कहा जाता है, एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है। आप लोग जानते ही होंगे, हम लोग रोज़ लगभग विटामिन को देख ही ले देख ही ले रहे हैं ताकि आपसे यहाँ आपका यहाँ से क्वेश्चन ना छूटे, क्योंकि आप जान रहे हैं कि ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है विटामिन। तो एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन सी को क्या कहा जाता है, एस्कॉर्बिक एसिड कहा जाता है विटामिन सी को। और विटामिन सी की कमी से क्या होता है, स्कर्वी होता है। और दांत में जो मसूड़ा है उसका फूलना, ये जो है एस्कॉर्बिक एसिड की कमी से होता है, यानी विटामिन सी की कमी से होता है। विटामिन ए की कमी से क्या होता है, रेटिनॉल, आप जानते हैं रेटिनॉल विटामिन ए का रासायनिक नाम है। तो रेटिनॉल या विटामिन ए की कमी से जेरोप्थेल्मिया और रतौंधी जैसा बीमारी होता है। विटामिन बी वन या थायमिन की कमी से बेरी बेरी होता है। ठीक है, आपको ये सब बहुत बार हम लोग पढ़ चुके हैं, इसलिए हम लोग शॉर्ट में जा रहे हैं। अगर आपसे पूछेगा विटामिन बी थ्री, ठीक है, तो विटामिन बी थ्री को क्या कहा जाता है, याद रखेंगे राइबोफ्लेविन। क्या कहा जाता है, राइबोफ्लेविन। राइबोफ्लेविन किसको कहा जाता है, याद रखेंगे राइबोफ्लेविन, विटामिन बी टू को राइबोफ्लेविन कहा जाता है। विटामिन बी थ्री को क्या कहा जाता है, विटामिन बी थ्री को नियासिन कहा जाता है। तो ये भी याद रखेंगे, विटामिन बी थ्री को क्या कहा जाता है, नियासिन कहा जाता है। विटामिन बी थ्री को क्या कहा जाता है, नियासिन कहा जाता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, विटामिन बी थ्री को नियासिन कहा जाता है। विटामिन बी थ्री को नियासिन कहा जाता है। विटामिन बी फाइव को पेंटाथेनिक एसिड कहा जाता है। और नियासिन की कमी से क्या होता है, पेलाग्रा रोग होता है, ये भी याद रखेंगे। और vitamin B five pantothenic acid है, विटामिन बी सिक्स पायरोडॉक्सिन है, ये इंपॉर्टेंट है। विटामिन बी सेवन, ठीक है, तो बी सेवन थोड़ा सा आप लिख लेंगे, विटामिन बी सेवन, ठीक है, और बी सिक्स भी लिख लेते हैं। विटामिन बी सिक्स को क्या कहा जाता है? पायरिडॉक्सिन कहा जाता है, याद रखेंगे। पायरिडॉक्सिन किसको कहा जाता है? विटामिन बी सिक्स को पायरिडॉक्सिन कहा जाता है। और विटामिन बी सिक्स की कमी से क्या होता है? एनीमिया होता है, याद रखेंगे। अगर आपसे पूछेगा एनीमिया किससे होता है, याद रखेंगे एनीमिया बीमारी जो है ये विटामिन बी सिक्स यानी पायरिडॉक्सिन की कमी से हो सकता है। बायोटीन, विटामिन बी सेवन को बायोटीन कहा जाता है, आपको याद रखना है। विटामिन बी सेवन को क्या कहा जाता है? विटामिन बी सेवन को बायोटीन कहा जाता है। विटामिन बी सेवन को बायोटीन कहा जाता है। विटामिन बी इलेवन बोलेगा तो फॉलिक एसिड याद रखेंगे। Vitamin B twelve cyanocobalamin, vitamin B twelve में क्या होता है? कोबाल्ट होता है, आप जानते हैं। विटामिन सी एस्कॉर्बिक एसिड, उसकी कमी से स्कर्वी होता है। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहते हैं और विटामिन डी की कमी से रिकेट्स बच्चों में होता है और ऑस्टियोमलेशिया वयस्कों में होता है, आप जान रहे हैं ये सब। विटामिन ई को टोकोफेरॉल कहा जाता है और विटामिन ई की कमी से जनन शक्ति में कमी होती है। और विटामिन के को फिलोक्विनोन कहा जाता है। विटामिन के की कमी से क्या होता है? ब्लड क्लोटिंग में प्रॉब्लम होता है, क्योंकि याद रखना है विटामिन के क्या करता है? ब्लड के क्लोटिंग में हेल्प करता है। तो अगर विटामिन के कमी हो, का कमी होगा यानी फिलोक्विनोन का कमी होगा तो ब्लड क्लोटिंग में परेशानी होगा, ठीक है। तो याद रखेंगे, ये सारा इंपॉर्टेंट है, लेकिन हम लोग जल्दी इसलिए क्यों, क्योंकि अगर आप हमारा पिछला वीडियो देखिएगा तो आप जानते हैं विटामिन को हम लोग कितने कितना बार देख चुके हैं ना, तो टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपका समय बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही रिवाइज भी हम लोगों को करना है फटाफट, तो इसलिए जल्दी जल्दी किया और कोई बात नहीं है, ठीक है। तो अगला सवाल क्या है? मेल मॉस्किटो फीड्स ऑन, नर मच्छर का भोजन क्या होता है? आपको कमेंट करना है कि नर मच्छर का भोजन क्या होता है। Male mosquito feeds on, male mosquito क्या खाता है? अब मान लीजिए एक ही चीज़ को अगर रोज़ पढ़ाएंगे तो उससे क्या होगा, फ़ायदा नहीं होगा आपको ना, तो इसलिए कोशिश करेंगे कि जो इंपॉर्टेंट है उसको हम लोग फटाफट रिवाइज करेंगे, उसके बारे में ज़्यादा नहीं लिखेंगे, बोलेंगे बस, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट लगेगा ज़्यादा, जो बताने का लगेगा कि लिखना है उसको लिखेंगे, बाकी जो नया क्वेश्चन आएगा उसको हम लोग डिस्क्राइब करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा आपके लिए, है ना। तो मेल मॉस्किटो फीड्स ऑन, नर मच्छर जो होता है उसका भोजन क्या होता है ये आपको कमेंट करना है। तो याद रखना है नर मच्छर जो है वो फूलों का रस पीकर ग्लूकोज प्राप्त करता है। नर मच्छर को जीने के लिए क्या चाहिए? ग्लूकोज चाहिए। और नर मच्छर जो होता है वो फूलों का रस पीता है, यानी नेक्टर ऑफ फ्लावर, ठीक है। तो ये रक्त नहीं होगा, रस होगा, फूलों में रस होता है। तो याद रखना है कि जो नर मच्छर होता है वो फूलों के रस को पीकर यानी नेक्टर ऑफ फ्लावर को पीकर ग्लूकोज प्राप्त करता है, तो याद रखेंगे। लेकिन एक चीज़ और भी याद रखना है कि मेल मॉस्किटो बीमारी नहीं फैलाता है। ये जो मेल मॉस्किटो है बीमारी नहीं फैलाता है, याद रखना है। यानी ये काटेगा तो कुछ होगा नहीं, काटता नहीं है जनरली, बीमारी नहीं फैलाता है, इसलिए ये बीमारी नहीं फैलाता है, काटने का काम ये नहीं करेगा, याद रखना है, बीमारी नहीं फैलाता है। ये दूसरे तरह का बीमारी फैला सकता है, काट के बीमारी नहीं फैलाएगा। जैसे कि मान लीजिए गंदा पे बैठा है तो उसका पंख या पैर के थ्रू बीमारी ट्रांसमिट हो सकता है, लेकिन काटने वाला जो काम है ये नहीं करेगा। तो याद रखना है, क्यों? क्योंकि इसको जिंदा रहने के लिए ग्लूकोज चाहिए, तो इसको आसानी से फूलों के रस द्वारा क्या होता है, ग्लूकोज मिल जाता है। तो याद रखेंगे मेल मॉस्किटो जो है वो फूलों के रस द्वारा नेक्टर ऑफ फ्लावर से क्या करता है, ग्लूकोज प्राप्त करता है। इसलिए मेल मॉस्किटो जो होता है वो किसी को काटता नहीं है, जिसके वजह से बीमारी कम फैलाता है। ये याद रखना है, काटने वाला बीमारी ये नहीं फैलाएगा मेल मॉस्किटो। जबकि मादा मादा मॉस्किटो जो होता है यानी फीमेल मॉस्किटो जो होता है वो अपने एग्स के पोषण के लिए, अपने अंडों के पोषण के लिए ब्लड से प्रोटीन लेती है, यानी वो मनुष्यों को काटती है। तो याद रखेंगे काटने वाला काम कौन करेगा, फीमेल मॉस्किटो। बीमारी फैलाने का काम कौन करेगा, फीमेल मॉस्किटो, क्योंकि फीमेल मॉस्किटो जो है वो अपने एग्स को पोषण देने के लिए ब्लड से प्रोटीन लेती है, यानी वो मनुष्यों को काटती है। तो ये भी याद रखेंगे, नर मच्छर का भोजन क्या होगा, नेक्टर ऑफ फ्लावर, फूलों का रस होगा। ठीक है, समझ में आया होगा, उम्मीद करेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो आप भी वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करेंगे, ठीक है, इतना मेरे लिए आप कर ही सकते हैं। अगला सवाल क्या है, अगला सवाल है मनुष्य के मध्य कान की गुहा में कर्ण अस्थियों के अतिरिक्त और क्या होता है। तो ऑप्शन दिया हुआ है मनुष्य का जो मध्य कान है, बीच वाला कान है, मिडिल ईयर है, ठीक है, बीच वाला कान है, वहाँ पे बोल रहा है कर्ण अस्थियों के बीच में, ठीक है, कर्ण अस्थियों के अतिरिक्त और क्या होता है, मध्य कान की गुहा में कर्ण अस्थियों के अतिरिक्त और क्या होता है। तो सबको याद होगा, इसका आंसर होगा वायु, हवा होता है। क्या होता है, हवा होता है। याद रखना है मनुष्य के मध्य कान की गुहा में कर्ण अस्थियों के अतिरिक्त वहाँ पे हवा होगा, एयर होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। The percentage of water content in the human blood plasma normally varies from, यानी मानव रक्त प्लाज्मा में, यानी आपसे पूछ रहा है कि ब्लड में प्लाज्मा होता है, आप जानते हैं, तो प्लाज्मा में प्रायः मतलब मतलब प्लाज्मा में प्रायः पानी की प्रतिशत मात्रा में कितना भिन्नता होता है, यानी प्लाज्मा में नॉर्मली पानी जो है वो कितना पाया जाता है, ये आपसे पूछ रहा है। तो आपको इसका आंसर कमेंट करना है कि प्लाज्मा में नॉर्मली जो पानी होता है वो कितना होता है। तो प्लाज्मा हम लोग बहुत बार डिस्कस किए हैं, अगर जो बच्चे हमारा पिछला वीडियो नहीं देखे उनसे आग्रह करेंगे आप पिछला वीडियो देखें, ठीक है, तो वहाँ से आपको ये सब समझ में आएगा। तो प्लाज्मा याद रखना है, ब्लड जो होता है वो मेनली बनता है किससे, तो याद रखेंगे ब्लड में साठ परसेंट प्लाज्मा होता है। ब्लड में क्या होता है, साठ परसेंट प्लाज्मा होता है और चालीस परसेंट क्या होता है आप जानते होंगे, चालीस परसेंट आपका कॉर्पसल्स होता है, जिसमें आपको रुधिराणु कहा जाता है। चालीस परसेंट क्या होता है, रुधिराणु या ब्लड कॉर्पसल्स होता है, ठीक है। तो याद रखेंगे अगर आपसे पूछता है ब्लड कैसे बनता है, तो ब्लड जो होता है वो एक कनेक्टिव टिश्यू है, रुधिराणु, ठीक है, रुधिराणु होगा यहाँ, यानी इसको इंग्लिश में लिख देते हैं, चलिए ब्लड कॉर्पसल्स, ठीक है, ब्लड कॉर्पसल्स, ठीक। तो आपसे पूछेगा अगर कि ब्लड जो है उसमें क्या क्या होता है, तो ब्लड में याद रखेंगे सिक्सटी परसेंट प्लाज्मा होगा और फोर्टी परसेंट क्या होगा, रुधिराणु होगा, जिसको ब्लड कॉर्पसल्स कहते हैं, ठीक है। आप अच्छे से लिख लीजिएगा, अब ऐसा नहीं कि हैंड राइटिंग थोड़ा समझ में नहीं आया तो आप डिसलाइक कर दीजिएगा, कुछ बच्चे कर देते हैं, लेकिन वो हम मिटाते नहीं हैं क्योंकि आपका समय बहुत कीमती है, देखते ही आप, इसलिए कोशिश करते हैं कि आपको समझा सकें आसानी से, ठीक है। तो याद रखेंगे ब्लड जो होता है वो प्लाज्मा और रुधिराणु, यानी सिक्सटी परसेंट प्लाज्मा होता है ब्लड में और फोर्टी परसेंट ब्लड कॉर्पसल्स होता है। जानते हैं ब्लड जो है वो एक कनेक्टिव टिश्यू है, ब्लड एक तरल संयोजी ऊतक है और हमारे शरीर में रक्त का जो मात्रा होता है वो शरीर के भार का लगभग चार परसेंट होता है। ब्लड का ब्लड का पीएच मान कितना होता है? सात पॉइंट चार, सेवन पॉइंट फोर जो है वो ब्लड का पीएच मान होता है। ये हल्का क्षारीय होता है। अगर आपसे पूछेगा ब्लड क्या होता है तो ब्लड का पीएच मान सात पॉइंट चार होता है। इसका मतलब ब्लड जो होता है ये हल्का क्षारीय होता है, याद रखेंगे। इसके अलावा मनुष्यों में ब्लड जो होता है औसतन कितना पाया जाता है? पाँच से छः लीटर पाया जाता है। किसी किसी किताब में सात लीटर भी दिया है, तो याद रखेंगे पाँच से छः लीटर मनुष्य के शरीर में, वयस्क मनुष्य के शरीर में औसतन ब्लड पाया जाता है। महिलाओं में आधा लीटर ब्लड जो है वो कम पाया जाता है। प्लाज्मा होता क्या है? तो याद रखेंगे रक्त का साठ परसेंट भाग जो होता है वो प्लाज्मा होता है और प्लाज्मा में नब्बे परसेंट भाग जो होता है वो पानी होता है। तो यही सवाल पूछ रहा था कि प्लाज्मा में प्राय पानी का प्रतिशत मात्रा कितना होता है। तो याद रखेंगे हमारे ब्लड में साठ परसेंट प्लाज्मा होता है और प्लाज्मा में भी सबसे ज़्यादा क्या होता है? पानी होता है, नाइन्टी परसेंट लगभग पानी होता है, याद रखेंगे। उसके अलावा उसमें प्रोटीन, लवण, ग्लूकोज और कुछ बहुत कम मात्रा में कुछ और पदार्थ होते हैं। अब प्लाज्मा का काम क्या होता है? तो आप सब जानते होंगे कि पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन जो होता है वो प्लाज्मा के द्वारा होता है। याद रखेंगे पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन जो होगा वो प्लाज्मा के, के द्वारा होता है। अब सीरम क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछता है सीरम क्या है। तो याद रखेंगे जब सीरम याद रखेंगे क्या होता है, जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजेन नामक प्रोटीन निकाल दिया जाता है तो शेष प्लाज्मा को सीरम कहा जाता है। यानी सीरम होगा क्या, तो याद रखेंगे प्लाज्मा है, यहाँ पे क्या है प्लाज्मा, ऐसे लिख लेंगे प्लाज्मा, और प्लाज्मा में क्या करेंगे, घटा देंगे किसको, फाइब्रिनोजेन प्रोटीन को। तो याद रखेंगे प्लाज्मा यहाँ पे हटेगा कि नहीं देखते हैं हटा के। याद रखेंगे प्लाज्मा में क्या है, फाइब्रिनोजेन प्रोटीन को माइनस कर देंगे, यानी जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजेन प्रोटीन को घटा दिया जाएगा, निकाल लिया जाएगा। प्रोटीन तो आप जान ही रहे हैं कि फाइब्रिनोजेन क्या है, प्रोटीन है, ठीक है। तो आप लिखेंगे इसको अच्छे से। तो इसमें बोल रहा है कि जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजेन प्रोटीन को निकाल दिया जाता है तो क्या बनता है, सीरम बनता है। याद रखेंगे जब प्लाज्मा में से फाइब्रिनोजेन नामक प्रोटीन निकाल दिया जाता है तो शेष प्लाज्मा को सीरम कहा जाता है। अब रुधिराणु आप जानते हैं ब्लड कॉर्पसल चालीस परसेंट होगा, उसी ब्लड कॉर्पसल्स में आरबीसी आएगा, डब्ल्यूबीसी आएगा और ब्लड प्लेटलेट्स आएगा। आरबीसीज को क्या कहा जाता है, आरबीसीज को एरिथ्रोसाइट कहा जाता है, डब्ल्यूबीसी को ल्यूकोसाइट कहा जाता है, ठीक है, याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्योंकि ये सब डिस्कस किया हुआ है। तो सवाल पूछ रहा है the element which is rich in most leafy vegetable, मतलब साग में सबसे अधिक पाया जाने वाला जो तत्व है या हरे सा, हरा साग सब्जी होता है ना, उसमें सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है, ये आपसे पूछ रहा है। तो आप जानते होंगे कि जो भी लीफी वेजिटेबल्स होता है, पत्तीदार सब्जी होता है या साग होता है, उसमें ज़्यादातर क्या पाया जाता है, लोहा पाया जाता है। आप सब जानते ही हैं आयरन पाया जाता है, और आयरन की कमी से क्या होता है, एनीमिया होता है। आप याद रखेंगे आयरन की कमी से क्या होता है, एनीमिया होता है। तो आप सब जानते हैं आयरन की कमी से क्या होता है, एनीमिया होता है। अब ये होता क्यों है एनीमिया, क्योंकि आयरन का कमी होगा और आयरन क्या करता है, शरीर में हीमोग्लोबिन को बना, बन, बनाने का काम करता है। तो याद रखेंगे आयरन का कमी होगा तो आयरन का कमी जब होगा तो हीमोग्लोबिन बनने का जो दर होगा वो कम हो जाएगा, यानी आरबीसीज का संख्या कम हो जाएगा और ये एनीमिया हो जाएगा। समझ में आया? एनीमिया क्या होता है? ब्लड का कमी हो जाता है, उसी को एनीमिया कहते हैं। यानी लोहे की कमी, शरीर में लोहे की कमी से क्या हो जाता है? एनीमिया बीमारी हो जाता है, ठीक है। इसके अलावा आपको याद रखना है यहाँ पे जिंक लिखा है, तो जिंक होता किसमें है? तो याद रखेंगे, आप जानते होंगे जिंक जो होता है इंसुलिन में होता है। तो आपसे एग्जाम में पूछता है इंसुलिन में कौन सा धातु पाया जाता है, तो इंसुलिन में जिंक धातु पाया जाता है। इंसुलिन के बारे में आप जानते ही हैं, इंसुलिन की कमी से क्या होता है? डायबिटीज़ होता है, ठीक है। इंसुलिन की कमी से डायबिटीज़ होता है। इंसुलिन कहाँ से निकलता है? तो पेनक्रियाज के, पेनक्रियाज यानी अग्नाशय के बीटा सेल से निकलता है, यानी आइलेट ऑफ लैंगरहैंस से निकलता है इंसुलिन। और इंसुलिन में क्या होता है? जिंक धातु होता है, आप याद रखेंगे। और आयरन किस में होता है? हीमोग्लोबिन में आयरन होता है, खून में होता है तो हीमोग्लोबिन में क्या होगा? आयरन होगा, तो ये भी आप याद रखेंगे, हीमोग्लोबिन में आयरन धातु होता है, ठीक है। इसके अलावा कैल्शियम आप जानते हैं हड्डी वगैरह में कैल्शियम होता है, ठीक है, याद रखेंगे। और क्लोरोफिल में अगर आपसे पूछेगा, इसको मिटाते हैं, क्लोरोफिल में पूछेगा तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? आप कमेंट करेंगे, क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? तो याद रखेंगे क्लोरोफिल में जो होता है वो आपका मैग्नीशियम धातु पाया जाता है, मैग्नीशियम यानी एम जी, और इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? बारह होता है, आप जानते हैं, ठीक है। तो याद रखेंगे क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? क्लोरोफिल में मैग्नीशियम धातु पाया जाता है। इंसुलिन में जिंक धातु पाया जाता है यानी जस्ता धातु पाया जाता है। हीमोग्लोबिन में आयरन धातु पाया जाता है। तो साग में सबसे अधिक क्या पाया जाएगा? आयरन पाया जाएगा, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या है। तो जो बच्चे वीडियो को देख रहे हैं और लाइक नहीं किए हैं उनसे आग्रह करेंगे, फिर से आग्रह करेंगे, आप प्लीज़ वीडियो को सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें, ठीक है। अगला सवाल है the deficiency of iron in man result in, यानी मनुष्य के शरीर में लोहे की कमी का क्या परिणाम हो सकता है। तो अभी तुरंत पढ़ें कि मनुष्य के शरीर में अगर ब्लड का कमी हो जाएगा तो उसको एनीमिया या रक्त अल्पता, या फिर इसको क्या कहा जाता है, एनीमिया कहा जाता है, या फिर इसको रक्त अल्पता कहा जाता है। याद रखेंगे मनुष्य के शरीर में लोहे की कमी से यानी आयरन की कमी से रक्त अल्पता यानी एनीमिया नामक बीमारी होता है। रतौंधी आप जानते हैं विटामिन ए की कमी से क्या होता है, रतौंधी होता है। इसी, इसको क्या कहा जाता है, नाइट ब्लाइंडनेस कहा जाता है। इसके अलावा विटामिन ए की कमी से जीरोप्थेल्मिया भी होता है। स्कर्वी किससे होता है, तो आप सभी जानते हैं स्कर्वी जो होगा विटामिन सी से होता है, अभी तुरंत पढ़े हैं। स्कर्वी किससे होता है, विटामिन सी से स्कर्वी होता है। और विटामिन डी से क्या होता है, रिकेट्स होता है, आप जानते होंगे विटामिन डी से रिकेट्स होता है और विटामिन डी से ऑस्टियोमलेशिया होता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं, आसान सा सवाल था ये, आयरन की कमी से क्या होगा, एनीमिया हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल है haemophilia is mostly associated with, haemophilia का संबंध जो है वो प्रायः किसके साथ होता है, हीमोफीलिया का संबंध प्रायः किसके साथ होता है ये आपसे पूछ रहा है, यानी haemophilia is mostly associated with, ठीक है। तो आप इसका आंसर जानते होंगे उम्मीद है मुझे, तो आप कमेंट करेंगे इसका आंसर क्या होगा, ठीक है।
हीमोफीलिया के बारे में कमेंट करेंगे। तो सबसे पहले हीमोफीलिया होता क्या है तो आप जानते हैं, कमेंट करेंगे। हीमोफीलिया सबसे पहले होता क्या है तो आप जानते होंगे, अनुवांशिक रोग है, यानी हेरिडिटी डिजीज है, अनुवांशिक रोग है। यानी याद रखेंगे हीमोफीलिया है क्या, तो अनुवांशिक रोग है, अनुवांशिक बीमारी है, याद रखेंगे हीमोफीलिया अनुवांशिक रोग है, ठीक है। और याद रखना है हीमोफीलिया में क्या होता है कि अगर व्यक्ति को चोट लगता है तो आधा घंटा से 24 घंटे तक रक्त का थक्का नहीं बनता है, यानी बहुत खतरनाक बीमारी है। यानी अगर किसी व्यक्ति को हीमोफीलिया बीमारी है तो उसका ब्लड क्लोटिंग नहीं होगा, ब्लड क्लोटिंग में बहुत समय लगेगा, जिसके कारण क्या होगा, मरीज का जान जाने का बहुत ज़्यादा चांसेस होता है। तो याद रखेंगे हीमोफीलिया का संबंध किससे है, हीमोफीलिया का संबंध है रॉयल फैमिलीज से, राज परिवारों से, याद रखना है। ऐसा माना गया है कि यह रोग जो है वो पहली बार ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया से प्रारंभ हुआ। ऐसा माना जाता है कि ये जो आपका हीमोफीलिया बीमारी है ये अनुवांशिक बीमारी है, पैतृक बीमारी है, और यह रोग पहली बार ब्रिटेन की महारानी विक्टोरिया को हुआ था, ठीक है। तो याद रखेंगे हीमोफीलिया का संबंध किससे है, रॉयल फैमिली से है। और हीमोफीलिया में क्या होता है, ब्लड का क्लोटिंग नहीं होता है, इसको मिटा के लिख देते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हीमोफीलिया अनुवांशिक है, आप लोग जानते हैं, लेकिन ब्लड क्लोटिंग नहीं होता है, तो ये बहुत खतरनाक बीमारी है। तो याद रखेंगे ब्लड क्लोटिंग में परेशानी हो जाएगा, ब्लड क्लोटिंग में देरी, तो ब्लड क्लोटिंग में जब देरी होगा तो क्या होगा, आदमी का जान भी चले जाएगा, है ना, ब्लड निकलते रहेगा। तो, तो हीमोफीलिया में क्या होता है, ब्लड क्लोटिंग निकलते रहता है। और ये जो होगा जनरली हीमोफीलिया रोग जो होगा वो बोलेगा किसको होगा, तो याद रखेंगे मेल्स में होगा जनरली, यानी ज़्यादातर जो होता है, सर्वाधिक जो होता है हीमोफीलिया रोग किस में होता है, मेल्स में होता है। स्त्रियों में सिर्फ तभी यह रोग होगा जब इनके दोनों गुणसूत्र एक्स एक्स प्रभावित हों, ठीक है, ये भी याद रखना है। और अगर इसका बोलेगा हीमोफीलिया का वाहक कौन है, तो स्त्रियाँ जो होती है वो हीमोफीलिया रोग की वाहक होती है। इसके अलावा वर्णांधता आप जानते होंगे, वर्णा वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस जो है ये भी, इसको भी देखते हैं हम लोग, क्योंकि आप जानते होंगे कलर ब्लाइंडनेस जो है ये भी क्या है, एक प्रकार का आपका अनुवांशिक रोग है। तो कलर ब्लाइंडनेस याद रखेंगे, कलर ब्लाइंडनेस या फिर वर्णांधता, इसको इसको क्या कहा जाता है, कलर ब्लाइंडनेस या वर्णांधता जो है ये भी आपका एक अनुवांशिक रोग है। और इसमें क्या होता है याद रखेंगे, लाल और हरा रंग पहचानने में दिक्कत होता है, लाल व हरा रंग पहचानने में दिक्कत, तो आप अच्छे से लिखेंगे लाल व हरा रंग, ठीक है, पहचानने में प्रॉब्लम, ठीक है। तो आ, आ, आगे आप समझ सकते हैं कि लाल व हरा रंग पहचानने में दिक्कत होगा, ठीक है, क्या होगा, दिक्कत होगा यानी परेशानी होगा। तो याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट सवाल है, लाल व हरा रंग पहचानने में दिक्कत किससे होगा, कौन सा बीमारी से होगा, तो वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस में होता है, ठीक है, याद रखेंगे। और यह रोग जो है ये भी मुख्य रूप से पुरुषों में होता है, ठीक है, लेकिन इसका वाहक भी स्त्रियां होती है। इसके अलावा टर्-, टर्नर सिंड्रोम, थोड़ा सा नीचे चलते हैं क्योंकि कुछ बच्चे कमेंट करते होंगे कि सर दिख नहीं रहा है, तो मुझे उनके लिए भी थोड़ा सोचना होगा, है ना। टर्नर सिंड्रोम याद रखेंगे, टर्नर सिंड्रोम यहाँ पे लिखते हैं, अच्छा रहेगा। टर्नर सिंड्रोम ये भी याद रखेंगे, टर्नर सिंड्रोम जो है ये भी क्या है, आपका अनुवांशिक रोग है, यानी ये क्या है, ये भी अनुवांशिक रोग है, याद रखेंगे। टर्नर सिंड्रोम क्या है, अनुवांशिक रोग है। तो अनुवांशिक रोग कौन कौन सा हो गया, कलर ब्लाइंडनेस हो गया, कलर ब्लाइंडनेस क्या हो गया, अनुवांशिक रोग है। टर्नर सिंड्रोम क्या है, अनुवांशिक रोग है। हीमोफीलिया क्या है, अनुवांशिक रोग है। और टर्नर सिंड्रोम जो होता है स्त्रियों में होता है, ठीक है, ये याद रखेंगे। और इसमें क्या होता है, गुणसूत्रों की संख्या जो होता है वो 45 हो जाता है। आपको पता होगा मनुष्य में कितना जोड़ा क्रोमोजोम होता है, 23 जोड़ा यानी 46 क्रोमोजोम मनुष्य में होता है। लेकिन लेकिन टर्नर सिंड्रोम बीमारी में क्या होता है, क्रोमोजोम 46 से घटकर 45 हो जाता है, ठीक है, याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा डाउन सिंड्रोम भी इंपॉर्टेंट है, डाउन सिंड्रोम भी पूछा जाता है, ठीक है, तो इसको भी आप याद याद रख लेंगे कि डाउन सिंड्रोम, ठीक है, एग्जाम में पूछा जाता है तो छोड़ के फ़ायदा नहीं है, ठीक है। डाउन सिंड्रोम जैसे जैसे याद आता है लिखते जाएंगे और रिवीजन करते जाएंगे, है ना। डाउन सिंड्रोम याद रखेंगे। डाउन सिंड्रोम जो होगा ये किससे होगा, तो याद रखेंगे डाउन सिंड्रोम ये भी एक अनुवांशिक बीमारी है, इसको मंगोलिज्म भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, मंगोलिज्म, यानी डाउन सिंड्रोम को मंगोलिज्म भी कहा जाता है। और ये क्या है, एक प्रकार का अनुवांशिक बीमारी है। और इसमें क्या होता है, रोगी जो है वो मंद बुद्धि का हो जाता है, आंख थोड़ा टेढ़ा हो जाता है, जीभ मोटा हो जाता है और अनियमित शारीरिक ढांचा हो सकता है, ठीक है, याद रखेंगे। इसके अलावा पटाऊ सिंड्रोम भी है और एक आपका क्लिनेफेल्टर सिंड्रोम भी है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट था वो हम लोग देख लिए कि टर्नर सिंड्रोम, डाउन सिंड्रोम, वर्णांधता यानी कलर ब्लाइंडनेस, हीमोफीलिया, ये सारा जो है आपको याद रखना है कि अनुवांशिक बीमारी के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो चलिए अगला सवाल देखते हैं, उम्मीद करेंगे आपको समझ में आया होगा, तो आप भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, ठीक है। अगला सवाल है, प्रतिदिन सामान्यतः हमारे हृदय के कपाट लगभग कितनी बार खुलते और बंद होते हैं, यानी पूछ रहा है approximately how many times each day do our heart valves open and close normally, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, इसका आप आंसर करेंगे। तो आपसे पूछ रहा है कि प्रति सामान्यतः प्रतिदिन हमारे जो हृदय का कपाट है वो कितनी बार खुलता और बंद होता है, तो याद रखेंगे कितना है ये, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, एक लाख टाइम्स, यानी याद रखेंगे वन लाख टाइम्स जो होगा वो क्या होगा, हमारा जो हार्ट होगा, हार्ट का कपाट जो होगा वो प्रतिदिन खुलता और बंद होता है, ठीक है। तो इसको तो आपको याद ही रखना होगा, वन लाख टाइम्स, ठीक है। अब अगला देखते हैं क्या है, पाँच जीरो है तो एक लाख हो गया, ठीक है ना। अब अगला सवाल है normal blood blood pressure of man is, यानी जो मनुष्य है उसका सामान्य रक्तचाप कितना होता है, ठीक है, मानव का सामान्य रक्तचाप कितना होता है ये आपको आंसर करना है, ठीक है। और आप सभी जान रहे हैं कि अभी थोड़ा मेरा तबीयत खराब है, ठीक है, तो इसकी वजह से मैं थोड़ा धीरे भी बोल पा रहा हूँ और बोलने में भी थोड़ा आप जान रहे हैं थोड़ा दिक्कत हो रहा है, तो इसलिए आवाज़ थोड़ा कम है, ठीक है। तो नॉर्मल ब्लड प्रेशर आदमी का कितना होता है ये आपको बताना है, ठीक है, तो आप थोड़ा सा मैनेज करेंगे उसको, ठीक है। तो ब्लड प्रेशर यानी बीपी, बीपी को मापा कैसे जाता है, तो स्फिग्मोमैनोमीटर से मापा जाता है। याद करेंगे बीपी कैसे होता है, एक सौ बीस बट्टे अस्सी एम एम ऑफ एच जी होता है। यानी बीपी अगर बोलेगा बीपी का वैल्यू कितना होता है, रक्तदाब का मान कितना होता है, तो एक सौ बीस बट्टे अस्सी एम एम ऑफ एच जी जो होता है होता है ये हमारा बीपी होता है, ब्लड प्रेशर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे 120 जो होगा इसको क्या कहा जाता है, इसको सिस्टॉल कहा जाता है, और जो 80 है नीचे में लिखा हुआ उसको क्या कहा जाता है, डायस्टॉल कहा जाता है। एग्जाम में ये भी पूछ लेता है कि यहाँ पे सिस्टॉल कितना है, सिस्टोलिक प्रेशर कितना है, तो याद रखेंगे सिस्टोलिक प्रेशर जो होगा 120 होगा, 120, एक सौ, एक सौ बीस जो होगा सिस्टोलिक प्रेशर है, और डायस्टोलिक प्रेशर कितना होता है, तो ये भी याद रखेंगे, डायस्टोलिक प्रेशर जो होगा वो 80 होगा, ठीक है। तो याद रखेंगे मनुष्य का सामान्य रक्तचाप जो होता है वो 120/80, कहाँ पे दिया है, यहाँ पे ऑप्शन में लिखा ही नहीं है कि मनुष्य का रक्तदाब कितना होता है। याद रखेंगे मनुष्य का जो रक्तदाब होगा नॉर्मली वो 120/80 एम एम ऑफ, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है ही, तो याद रखेंगे 120/80 एम एम ऑफ एच जी होता है। और ऊपर में जो 120 लिखा है वो सिस्टोलिक प्रेशर होता है और नीचे जो 80 लिखा है वो डायस्टोलिक प्रेशर होता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, यहाँ पे ऑप्शन ही गलत लिखा हुआ है तो उसका आप टेंशन नहीं लीजिएगा, ठीक है, याद रखेंगे। अगला सवाल देखते हैं क्या है। अगला सवाल है a drug which helps in controlling fever is, मतलब वैसा दवा जिसका उपयोग फीवर को कंट्रोल करने में, ज्वर को कंट्रोल करने में होता है। तो आप सभी जानते हैं इसका आंसर क्या बताएंगे, पैरा आ, क्या होगा, पैरासीटामोल। याद रखेंगे पैरासीटामोल क्या है, ज्वर नियंत्रक यानी फीवर कंट्रोल करने के रूप में उपयोग में लाया जाता है पैरासीटामोल। पेनिसिलिन आप लोग जानते हैं, पेनिसिलिन का खोज किसने किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पेनिसिलिन की खोज की थी, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, आसान सा सवाल था, ठीक है। तो अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है हीमोग्लोबिन क्या है, हीमोग्लोबिन is a, haemoglobin क्या होता है। तो आप सब जानते हैं कि हीमोग्लोबिन क्या होता है, शरीर के अंगों तक ऑक्सीजन पहुंचाता है। आयरन की कमी से क्या होता है, हीमोग्लोबिन बनने का दर कम हो जाता है और उसी के कारण एनीमिया हो जाता है, यानी ब्लड का कमी हो जाता है। तो हीमोग्लोबिन है क्या, तो हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन है, याद रखेंगे हीमोग्लोबिन एक प्रकार का प्रोटीन है। हीमोग्लोबिन क्या है, एक प्रकार का प्रोटीन है जो शरीर के अंगों तक ऑक्सीजन पहुँचाने का काम करता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं, इंपॉर्टेंट सवाल था। अगला सवाल है the protein present in the finger nail is, यानी हमारा जो नाखून होता है उसमें कौन सा प्रोटीन पाया जाता है ये आपको बताना है। बोल रहा है कि अंगुली के नाखून में किस प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है। तो जो बच्चे वीडियो को देख रहे हैं उनसे आग्रह करेंगे आप फटाफट कमेंट करेंगे। अगर कोई बच्चे ऑफलाइन वीडियो को देखते हैं तो उनसे भी हम नम्र आग्रह करेंगे आप बहुत सारे कमेंट करें, सारे सवाल का आंसर कमेंट करें, ठीक है। अगर आपका गलती भी होता है तो कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में गलती करने से बढ़िया आप यहाँ गलती करेंगे, ठीक है। जब भी आप क्लास देखेंगे तो आप कमेंट करेंगे, ठीक है, उसके बाद आप मैच कर लेंगे, ठीक है, तो उससे आपको बहुत फ़ायदा होगा और साथ में आप हमें भी सपोर्ट करें। तो यहाँ पर लिखा है देखिए आप एक्टिन और मायोसिन, तो ये दोनों क्या है, ये भी एक प्रकार का प्रोटीन है, तो याद रखना है एक्टिन और मायोसिन ये भी प्रोटीन है, ग्लोबिन जो है ये भी प्रोटीन है और केराटिन ये भी प्रोटीन है। तो याद रखना है कि एक्टिन और मायोसिन क्या है, प्रोटीन है, ग्लोबिन भी प्रोटीन है और केराटिन भी प्रोटीन है, तो चारों प्रोटीन है। लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि अंगुली के नाखून में कौन सा प्रोटीन होता है, फिंगर नेल में कौन सा प्रोटीन होता है। तो आप सभी जानते हैं कि फिंगर नेल में केराटिन प्रोटीन होता है, याद रखेंगे ये जो केराटिन प्रोटीन है ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, तो याद रखेंगे बाल में पाया जाता है, यानी बालों में, ठीक है, बालों में, त्वचा में, ठीक है, यानी स्किन में, बालों, त्वचा एवं यानी बाल, स्किन और नाखून में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो याद रखेंगे केरोटीन प्रोटीन पाया जाता है, ठीक है। तो याद रखना है कि बालों, त्वचा एवं नाखूनों में कैरोटीन प्रोटीन पाया जाता है। इसके अलावा ग्लोबिन प्रोटीन कहाँ पाया जाता है? तो आप देख रहे हैं ग्लोबिन प्रोटीन कहाँ पाया जाएगा? ब्लड में पाया जाता है। हीमोग्लोबिन जो होता है उसी में ग्लोबिन प्रोटीन है ना, तो याद रखेंगे ब्लड में पाया जाने वाला प्रोटीन। तो इंपॉर्टेंट है, ब्लड में पाया जाने वाला प्रोटीन अगर आपसे पूछेगा तो कंफ्यूज नहीं होना है, ब्लड में पाया जाने वाला प्रोटीन कौन सा होगा? तो याद रखेंगे ब्लड में पाया जाने वाला जो प्रोटीन होगा उसका नाम है ग्लोबिन, ठीक है। उम्मीद करेंगे आपको इसका आंसर समझ में आया होगा। चलिए अगला सवाल देख लेते हैं क्या है। अगला सवाल है, to reduce tooth decay most tooth toothpaste contain a, यानी दांत के क्षय को रोकने के लिए अधिकांश टूथपेस्ट में क्या होता है? आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है कि दांत का जो क्षय है उसको रोकने के लिए अधिकांशतः टूथपेस्ट में क्या मिलाया जाता है। तो आप सभी जानते हैं कि सबसे पहले आप इसका आंसर करेंगे, और आप सभी जानते हैं कि पीएच मान 5.5 से कम हो जाएगा। जब दांत का पीएच मान 5.5 से कम हो जाएगा तो दांत क्षय शुरू हो जाता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, पीएच 5.5 से कम, ठीक है, से कम तो दंत क्षय शुरू, ठीक है। हम ऐसे लिख देते हैं, आपको समझ में आ ही जाएगा कि पीएच मान तो दंत क्षय शुरू, ठीक है, दंत क्षय शुरू, यानी जब पीएच मान 7.7 से कम तो दंत क्षय शुरू, ठीक है। यानी हमारे दांत का पीएच मान जब 5.5 से कम हो जाएगा तो दांत क्षय होने लगेगा, दांत झड़ने लगेगा। क्यों? क्योंकि आप जान रहे हैं कि पीएच मान 5.5 से कम होगा यानी एसिडिटी बढ़ेगा, तो जब अम्लीय होगा दांत तो क्या होगा, दांत को नुकसान पहुंचाएगा, ठीक है। तो जब दांत अम्लीय होगा तो दांत को नुकसान पहुंचाएगा। तो हम लोग जो टूथपेस्ट यूज करेंगे वो कैसा टूथपेस्ट यूज करेंगे, क्षारीय यूज करेंगे, तब ना अम्लीय और क्षारीय मिलेगा तो वो उदासीन होगा या दांत का अम्लता को कम करेगा। समझ में आया? तो याद रखेंगे दांतों के क्षय को रोकने के लिए जो टूथपेस्ट होगा वो कैसा होगा, तो ये भी एग्जाम में पूछता है कि टूथपेस्ट जो होता है वो बेसिकली कैसा होता है। तो याद रखेंगे टूथपेस्ट जो होगा वो आपका एल्केलाइन नेचर का होता है, क्षारीय प्रकृति का होता है, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रख लेंगे। क्वेश्चन में पूछ सकता है कि टूथपेस्ट किस प्रकृति का होता है, एल्केलाइन नेचर का होता है, एल्केलाइन प्रकृति का होता है। क्यों? क्योंकि हमारा जो दांत होगा जब पीएच मान 5.5 से कम होगा तो दांत झड़ने लगेगा। पीएच मान 5.5 यानी आप समझ रहे हैं 5.5 से कम होगा तो अम्लीय अम्लीयता बढ़ेगा दांत का, तो अम्लीयता को रोकने के लिए क्या करेंगे, एल्केलाइन यानी क्षार प्रकृति वाला टूथपेस्ट को यूज़ करेंगे, ठीक है। समझ में आया होगा। इसके अलावा टूथपेस्ट में क्या मिला हुआ रहता है, तो फ्लोराइड मिला हुआ रहता है, याद रखेंगे। टूथपेस्ट में क्या होता है, फ्लोराइड मिला हुआ रहता है। और जल में फ्लोराइड का अधिकता से कौन सा बीमारी होगा, फ्लोरोसिस नाम का बीमारी होता है। तो ये तो आपको नाम से ही पता चल रहा होगा कि फ्लोरोसिस बीमारी कैसे होता है। तो अगर पानी में फ्लोरीन या फ्लोराइड का मात्रा बहुत ज़्यादा होगा तो उससे क्या होगा, फ्लोरोसिस बीमारी होगा। समझ में आया होगा। टूथपेस्ट में क्या मिलाया जाता है, फ्लोराइड मिला होता है। पीएच मान पीएच मान 5.5 से कम होगा तो दांत क्षय होगा, और दांत क्षय रोकने के लिए टूथपेस्ट जो होता है उसको क्षारीय यानी एल्केलाइन बनाया जाता है। अगला सवाल है, birds usually have a single, पक्षियों में प्रायः एक ही क्या होता है। तो ये तो कल ही हम लोग पढ़े हैं कि पक्षियों में प्रायः क्या होता है, याद रखना है पक्षियों में प्रायः क्या होता है, जनरली ओवरी, ओवरी यानी अंडाशय होता है। याद रखेंगे पक्षियों में प्रायः एक ही क्या होता है, ओवरी अंडाशय होता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, the carbon dioxide content in the air that we exhale is about, यानी हमारे द्वारा छोड़ी हुई सांस की हवा में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा लगभग कितना होता है। तो आप लोग इसका आंसर जानते होंगे क्योंकि पिछले वीडियो में ही हम लोग पढ़े हैं कि हमारे द्वारा छोड़ी हुई सांस की हवा में ऑक्सीजन जो होगा वो कितना होगा, ऑक्सीजन सत्रह प्रतिशत होता है और कार्बन डाइऑक्साइड जो होता है वो चार परसेंट होता है। याद रखेंगे हमारे द्वारा छोड़ी हुई सांस की हवा में कार्बन डाइऑक्साइड का मात्रा कितना होता है, चार प्रतिशत होता है। ऑक्सीजन का पूछेगा तो सत्रह प्रतिशत होता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। यहाँ पे आंसर गलत दिया है, पीडीएफ में याद रखेंगे। चलिए अगला सवाल क्या है, it causing clotting of blood, यानी रक्त का थक्का जमने में कौन सहायता करता है। तो जो बच्चे वीडियो को देख रहे हैं उनसे आग्रह करेंगे आप फटाफट कमेंट करेंगे और लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप वीडियो को लाइक करें। ठीक है, तो रक्त के थक्का जमने का कारण क्या है, तो याद रखेंगे थ्रोम्बिन। थ्रोम्बिन जो है ये रक्त का थक्का जमने के लिए बहुत ज़्यादा जिम्मेवार होता है, इंपॉर्टेंट है ये थ्रोम्बिन। ठीक है, अब पैक्टिन क्या होता है, तो पैक्टिन जो है ये घुलनशील कार्बोहाइड्रेट होता है। याद रखेंगे पैक्टिन क्या है, तो पैक्टिन घुलनशील कार्बोहाइड्रेट होता है। याद रखेंगे पैक्टिन क्या है, तो पैक्टिन घुलनशील कार्बोहाइड्रेट होता है। पैक्टिन क्या होता है, घुलनशील कार्बोहाइड्रेट होता है पैक्टिन। ठीक है, और याद रखना है कि पैक्टिन घुलनशील कार्बोहाइड्रेट होता है जो कि पौधे की सेल वाल्स और कोशिकाओं के मध्य पाए जाने वाले टिश्यू में पाए जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ आंसर क्या होगा, रक्त का थक्का जमने का कारण है थ्रोम्बिन। इसके अलावा आप जानते होंगे फिब्रिनोजेन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है फिब्रिनोजेन। फिब्रिनोजेन क्या होता है, तो आप कमेंट करेंगे फिब्रिनोजेन क्या है। सबसे पहले फिब्रिनोजेन क्या है, एक प्रकार का प्रोटीन है। याद रखेंगे फिब्रिनोजेन क्या है, फिब्रिनोजेन प्रोटीन है जो रक्त का थक्का बनाने में हेल्प करता है, यानी ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करता है। तो याद रखेंगे ब्लड क्लोटिंग में, क्लोटिंग ऑफ ब्लड में कौन हेल्प करेगा, तो फिब्रिनोजेन हेल्प करेगा जो कि एक प्रकार का प्रोटीन है। और फिब्रिनोजेन प्रोटीन का उत्पादन बोलेगा कहाँ होता है, तो लीवर में होता है। याद रखेंगे अगर आपसे पूछेगा फिब्रिनोजेन प्रोटीन का निर्माण कहाँ होता है, लीवर में होता है। फिब्रिनोजेन क्या है, प्रोटीन है। फिब्रिनोजेन का काम क्या है, तो ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करना। इसके अलावा हिपेरिन पूछा जाता है, हिपेरिन आप जानते होंगे, हिपेरिन जो होता है वो भी आपका लीवर के द्वारा बनाया जाता है। तो हिपेरिन, हिपेरिन किसके द्वारा तैयार किया जाता है, लीवर द्वारा हिपेरिन का निर्माण होता है। याद रखेंगे लीवर द्वारा, सॉरी लीवर द्वारा हिपेरिन प्रोटीन का निर्माण होता है। हिपेरिन क्या है, ये भी एक प्रकार का प्रोटीन है। तो याद रखेंगे हिपेरिन प्रोटीन का निर्माण जो है वो लीवर करता है। और हिपेरिन प्रोटीन क्या करता है, शरीर के अंदर रक्त को जमने से रोकता है, यानी शरीर के अंदर ब्लड क्लोटिंग नहीं होता है किसके कारण, तो ये हिपेरिन प्रोटीन के कारण होता है। ठीक है, तो उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा इसका आंसर। चलिए अगला सवाल देखते हैं। तो जो बच्चे वीडियो को देख रहे हैं और लाइक नहीं किए हैं उनसे आग्रह करेंगे आप फटाफट वीडियो को लाइक और शेयर करेंगे। अगला सवाल है, कान की हड्डियाँ कितनी होती हैं, यानी कान में टोटल कितना हड्डी होता है। तो हम लोग जानते हैं कान में तीन प्रकार का हड्डी होता है। एक होता है इनकस, याद रखेंगे कान में तीन प्रकार का हड्डी होता है। एक होता है इनकस, दूसरा होता है मैलेअस, याद रखेंगे कान में होता है इनकस, उसके अलावा होता है मेलियस और तीसरा होता है स्टेप्स। यानी याद रखेंगे कान में तीन प्रकार का हड्डी होता है, इनकस, मैलियस और स्टेप्स। और टोटल मिला के कान में कितना हड्डी होगा तो याद रखेंगे कान में टोटल छः हड्डी होता है। कान में टोटल कितना हड्डी होता है तो याद रखेंगे कान में टोटल छः हड्डी होता है। मनुष्य के शरीर में कुल हड्डी कितना होगा तो दो सौ छः हड्डी होगा, याद रखेंगे। कपाल में कितना हड्डी होगा, अगर आपसे पूछता है कपाल में कितना हड्डी होता है तो कमेंट करेंगे कपाल में कितना हड्डी है, ठीक है। फेशियल में कितना हड्डी है, इंपॉर्टेंट है, कपाल और फेशियल में कितना हड्डी है तो याद रखना है कपाल में कितना हड्डी है, इंपॉर्टेंट है। कपाल में आठ हड्डी है, कपाल में आठ बोन्स होता है। कपाल में कितना बोन्स होता है, कपाल में आठ बोन्स होते हैं, ठीक है। और फेशियल में फोर्टीन बोन्स होते हैं, याद रखना है फेशियल में कितना बोन होगा, फोर्टीन बोन्स होगा, ठीक है। और कान में छः हड्डी होगा, याद रखना है। पसली की कुल हड्डियों की संख्या कितना होता है, ट्वेंटी फोर होता है, याद रखेंगे, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देख लेते हैं। उम्मीद करेंगे जो बच्चे वीडियो को देख रहे हैं और लाइक नहीं किए हैं वो भी वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। अगला सवाल है, plants get water through the roots because of, ठीक है, बोल रहा है कि प्लांट जो है वो जड़ से पानी लेता है किसके कारण, यानी पौधों में जड़ों के मार्ग से पानी पहुंचने का कारण क्या है, ठीक है। पौधा का जो जड़ होता है उसमें पानी पहुंचने का कारण क्या होगा, तो आप आसानी से देख के बता सकते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो फटाफट कमेंट करेंगे कि जड़ों, पौधे में जड़ों के मार्ग से पानी पहुंचने का कारण क्या होता है, पौधा में जड़ के माध्यम से पानी जो पहुंचता है उसका कारण क्या होता है, ये आपसे पूछ रहा है। तो एलास्टिसिटी यानी प्रत्यास्था, तो प्रत्यास्था इसका आंसर होगा नहीं, क्यों? क्योंकि प्रत्यास्था यानी एलास्टिसिटी वह गुण है जिससे के कारण वस्तु उस पर लगाए गए बाह्य बल से उत्पन्न किसी भी प्रकार के परिवर्तन का विरोध करती है तथा जैसे ही बल हटा लिया जाता है वह अपनी पूर्व अवस्था में वापस आ जाती है। यानी एलास्टिसिटी प्रत्यास्था किसी पदार्थ का वह गुण है जिसके कारण वस्तु उस पर लगाए गए बाह्य बल से उत्पन्न किसी भी प्रकार के परिवर्तन का विरोध करती है तथा जैसे ही बल हटा लिया जाता है वह अपनी पूर्ण पूर्व अवस्था में वापस आ जाता है, उसको क्या कहा जाता है, प्रत्यास्था या एलास्टिसिटी कहा जाता है। तो इसका सही आंसर क्या होगा, याद रखेंगे, आंसर होगा इसका ऑप्शन नंबर बी, केशिकत्व। केशिकत्व के कारण क्या होता है, जड़ों के मार्ग से पानी जो होता है वो पहुंचता है, यानी पौधों में पानी जो है जड़ के माध्यम से कैसे पहुंचता है, कैपिलरी, कैपिलरिटी यानी केशिकत्व के माध्यम से पहुंचता है, याद रखेंगे। अब केशिकत्व होता क्या है, याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। केशिकत्व एक ऐसी खोखली, सबसे पहले केशनली क्या होता है ये याद रखेंगे। तो एक ऐसी खोखली नली जिसकी त्रिज्या बहुत कम तथा एक समान होती है उसको केशनली कहते हैं। अब क्या होता है, केशनली में द्रव के ऊपर चढ़ने या नीचे दबने की घटना को केशिकत्व या कैपिलरिटी कहा जाता है। याद रखेंगे, केशनली में द्रव का ऊपर चढ़ना या फिर द्रव का नीचे दबने का जो घटना होगा उसको केशिकत्व या कैपिलरिटी कहा जाता है, ठीक है। तो कैपिलरिटी या केशिकत्व के द्वारा क्या होता है, पानी ऊपर चढ़ रहा है या पानी नीचे जा रहा है, इसके बारे में पता लगता है, ठीक है, याद रखेंगे। सामान्यतः जो द्रव कांच को भिगोता है वह केशनली में ऊपर चढ़ जाता है और जो द्रव कांच को नहीं भिगोता है वह नीचे दब जाता है। ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, ठीक है, कैपिलरिटी यानी केशिकत्व का।
अब आपसे पूछता है श्यानता, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। श्यानता यानी विस्कस फोर्स। आप जानते होंगे किसी द्रव या गैस की दो क्रमागत परतों के बीच उनकी आपेक्षिक गति का विरोध करने वाले घर्षण बल को श्यान बल कहा जाता है। यानी विस्कस फोर्स क्या है, जब किसी द्रव या गैस का दो क्रमागत परतों के बीच में उनकी आपेक्षिक गति का विरोध करने वाले घर्षण बल उत्पन्न होते हैं तो उसे श्यान बल कहा जाता है। अब श्यानता क्या होता है, तरल का वह गुण जिसके कारण तरल की विभिन्न परतों के बीच आपेक्षिक गति का विरोध होता है उसे श्यानता कहते हैं। याद रखेंगे श्यानता है क्या, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। विस्कोसिटी है क्या, तो विस्कोसिटी लिक्विड का एक गुण है जिसके कारण लिक्विड की विभिन्न परतों के मध्य आपेक्षिक गति का विरोध होता है। गैसों में श्यानता जो होता है वो द्रवों की तुलना में बहुत कम होता है, क्योंकि गैस में क्या होगा, श्यानता कम होगा, ठीक है, गैस में श्यानता क्या होता है, कम होता है, जबकि ठोसों में श्यानता नहीं होता है। तो याद रखना है श्यानता नहीं होता है ठोस में, ठोस में नहीं। तो याद रखेंगे श्यानता जो होगा वो ठोस में नहीं होता है, लेकिन गैसों में श्यानता जो होता है वो द्रवों की तुलना में बहुत कम होती है। यानी आपको समझ में आ रहा होगा कि श्यानता सबसे ज़्यादा किस में होता है, द्रवों में होता है, लिक्विड में होता है, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ रहा होगा। तो आप वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। अगर आपसे पूछता है, पूछता है कि आपको इसका बताना है कि श्यानता का ऐसा मात्रक क्या है, तो याद रखेंगे श्यानता का ऐसा मात्रक क्या होता है, डेका पॉइज या पॉइजली या फिर पास्कल सेकेंड होता है। याद रखेंगे श्यानता का ऐसा मात्रक डेका पॉइज, पॉइजली या फिर पास्कल सेकेंड होता है, ठीक है। उम्मीद करेंगे आपको वीडियो पसंद आ रहा होगा, तो आप भी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करेंगे, ठीक है। अगला सवाल देखते हैं क्या है। अगला सवाल है, सिरे से अल्कोहल प्राप्त करने के लिए अपनाई जाने वाली विधि है, ठीक है। तो आप जानते होंगे अल्कोहल प्राप्त करने का जो विधि होता है उसको फर्मेंटेशन या किण्वन कहा जाता है। याद रखेंगे फर्मेंटेशन या किण्वन के द्वारा अल्कोहल का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। चलिए अगला, अगला सवाल है, अगला सवाल है bacterial disease are found in. Bacterial बीमारी, बीमारी जो है कहाँ कहाँ पाया जाता है। तो सबसे पहले बैक्टीरिया का खोज कौन किया, तो ये आप कमेंट करेंगे बैक्टीरिया का खोज कौन किया, ठीक है। अब यहाँ याद रखना है बैक्टीरिया यानी जीवाणुवीय रोग किसमें पाया जाता है, तो प्लांट, एनिमल और मानव तीनों में जीवाणु के द्वारा रोग हो सकता है। अगर आप पिछला वीडियो देखें तो आपको समझ में आ जाएगा कि जो बैक्टीरियल डिजीज़ है वो पेड़ पौधा, पशु और मानव तीनों को हो सकता है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या है। अगला सवाल है scurvy is a disease of. Scurvy जो है वो किस अंग को प्रभावित करता है, तो आप सभी जानते हैं स्कर्वी जो है वो किसको प्रभावित करेगा, स्किन को प्रभावित करेगा। स्कर्वी त्वचा रोग को प्रभावित करता है। याद रखेंगे स्कर्वी किसको प्रभावित करेगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। स्कर्वी जो होगा वो किसको प्रभावित करेगा, तो त्वचा को प्रभावित करने वाला रोग है स्कर्वी, ठीक है। स्कर्वी क्या है, त्वचा को प्रभावित करने वाला बीमारी है, ठीक है। तो याद रखेंगे इसको। अब यहाँ से कुछ और क्वेश्चन पूछ सकता है, जैसे कि अगर आपसे पूछ देगा आपको कमेंट करना होगा अभी, ठीक है। कमेंट करेंगे ऑस्टियोमलेशिया किस में होता है, कमेंट करेंगे ऑस्टियोमलेशिया किस में होता है।
कमेंट करेंगे, ठीक है। तो याद रखना है स्कर्वी रोग जो होता है वो स्किन को प्रभावित करता है, ठीक है। स्कर्वी रोग किसको प्रभावित करता है? स्किन को प्रभावित करता है, त्वचा को प्रभावित करता है। और ये होता किससे है स्कर्वी रोग? तो ये आप कमेंट करेंगे स्कर्वी रोग होता किससे है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल है the floral part that produces pollen grains is, यानी पुष्प का वह भाग जो परागकण पैदा करता है उसको क्या कहते हैं? फ्लावर का वह पार्ट जो पॉलन ग्रेन यानी परागकण प्रोड्यूस करता है उसको क्या कहा जाता है? तो आप सभी को पता होगा परागकण को जो प्रोड्यूस करता है उसका नाम क्या है, तो याद रखेंगे परागकण प्रोड्यूस करने वाला जो भाग है उसको क्या कहा जाता है? परागकोश एंथर कहा जाता है। याद रखेंगे पुष्प का वह भाग जो परागकण यानी पॉलन ग्रेन प्रोड्यूस करता है कहाँ है? परागकोश में होता है, ठीक है। याद रखेंगे परागकोश में होता है, ठीक है। इसके अलावा आपको ये भी याद रखना है कि पुष्प जो है ये फूल जो है ये पौधे का कौन सा भाग है, तो याद रखना है पुष्प जो है पौधे का कौन सा भाग है, ठीक है। तो याद रखने रखना है पौधे का जनन अंग है। पुष्प जो है वो पौधे का जनन अंग है। पुष्प में क्या क्या चीज़ होता है? पुष्प में जो होगा कार्लेक्स होगा, याद रखेंगे पुष्प में क्या होगा? कार्लेक्स होगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट सवाल है, पुष्प में क्या होगा? कार्लेक्स होगा, इसको दलपुंज कहा जाता है। इसके अलावा पुष्प में क्या होता है? कोरोला, यानी कोरोला को दलपुंज कहा जाता है। इसके अलावा पुष्प में क्या होता है? एंड्रोसियम, क्या होता है? एंड्रोसियम, एंड्रोसियम यानी पुमंग होता है। और इसके अलावा पुष्प में क्या होगा? गायनोसियम, याद रखेंगे पुष्प में क्या होगा? Gynoecium, N E C I U M, ठीक है। तो आप अच्छे से लिखेंगे लिखेंगे जी वाई एन ओ, उसके बाद सी, उसके बाद G I N O E C I U M. तो याद रखेंगे फूल का चार भाग होता है, कौन कौन सा? कार्लेक्स, कोरेला यानी कोरोला, एंड्रोसियम और गाइनोसियम। तो ये चारों जो होगा फूल का भाग होता है। पुष्प का, पुष्प जो है वो पौधे का जनन अंग है, ये भी याद रखेंगे। पुमंग क्या होता है? तो याद रखना है पुमंग या एंड्रोसियम क्या होता है। पुमंग में एक या एक से अधिक पुंकेसर यानी स्टामेन होते हैं, पुंकेसर में परागकण पाए जाते हैं। जायांग क्या होता है? तो जायांग के बारे में भी याद रखेंगे। जायांग, जायांग को क्या कहा जाता है? गायनोसियम कहा जाता है। तो जायांग जो होता है उसमें अंडप होता है और अंडप का तीन प्रकार होता है, ओवेरी, स्टाइल और स्टिग्मा, ठीक है, याद रखेंगे। अब परागकण क्या होता है? परागकोश से निकलकर अंडप के वर्तिकाग्र पर परागकणों के पहुंचने की क्रिया को परागण कहा जाता है, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा कि पुष्प का वह भाग जो परागकण पैदा करता है उसका नाम क्या है। तो याद रखेंगे पुष्प का वह भाग जो, जो परागकण पैदा करता है उसे क्या कहा जाता है? तो परागकोश यानी एंथर कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल देखते हैं।
अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस फल का विकास पुष्पक्रम से होता है? Which of these fruits develop from an in infloro inflorescence. ठीक है, मतलब कौन सा ऐसा फल है जिसका विकास पुष्पक्रम में होता है, इनफ्लोरो इनफ्लोरोसेंस में होता है। ठीक है, तो इसका आंसर बताएंगे किस फल का विकास पुष्पक्रम में होता है। ठीक है, तो याद रखना इसका सही आंसर होगा सी, पाइनएप्पल। पाइनएप्पल का उपयोग जो होता है वो विकास प्रक्रम में होता है। याद रखेंगे पाइनएप्पल का उपयोग किस में होता है, फल, पाइनएप्पल फल का उपयोग विकास पुष्प पुष्पक्रम में होता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं क्या है। तो जो बच्चे वीडियो को देख रहे हैं और लाइक नहीं किए हैं उनसे आग्रह करेंगे आप वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। ठीक है, अगला सवाल है, पौधों में रस का आरोहण निम्न में से किसके माध्यम से होता है? पौधों में जो रस का आरोहण है वो निम्नलिखित में से किसके माध्यम से होता है, ये आपसे पूछ रहा है। ठीक है, तो याद रखना है जाइलम। जाइलम के द्वारा क्या होता है कि जड़ के थ्रू पानी जो है वो वो पत्तियों तक पहुंचने पहुंचने का काम होता है। याद रखेंगे जाइलम क्या करता है, जल को संवहन करने का काम करता है, जल को एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने का काम जाइलम करता है। ठीक है, अब थर्टी सिक्स वाला देख लेते हैं क्या है। तो थर्टी सिक्स सवाल क्या है, a plant with fibrous root system is, मतलब ऐसा पौधा जिसका जड़ जो है वो फाइब्रस रूट है, उसका नाम बताना है। ऐसा पौधा जिसका जड़ जो है वो क्या है, फाइब्रस रूट है, यानी जकड़ा जड़ वाला पौधा कौन सा है। ठीक है, तो जो बच्चे वीडियो को नहीं कमेंट किए हैं, नहीं लाइक किए हैं, उनसे आग्रह करेंगे प्लीज़ आप वीडियो को लाइक और शेयर करें। तो यहाँ आंसर क्या होगा, फाइब्रस रूट यानी जकड़ा जकड़ा जड़ जो है, जकड़ा जड़ वाला जो पौधा है वो कौन सा होगा, तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर ए वीट, गेहूं। गेहूं जो है वो फाइब्रस रूट सिस्टम को फॉलो करेगा, यानी गेहूं में जो जड़ होगा वो कैसा होगा, फाइब्रस रूट सिस्टम वाला जड़ होगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल देखते हैं। अगला सवाल क्या है, अगला सवाल है which of the following stores glycogen. Glycogen निम्न में से किस में जमा होता है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, ग्लाइकोजन निम्न में से किस में जमा होता है, तो याद रखेंगे ग्लाइकोजन जो होता है वो लीवर में जमा होता है। ग्लाइकोजन कहाँ जमा होता है, तो याद रखेंगे ग्लाइकोजन लीवर में जमा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, ग्लाइकोजन कहाँ जमा होता है, ग्लाइकोजन लीवर में जमा होता है। लीवर के बारे में आप जानते हैं, लीवर जो है वो लार्जेस्ट ग्लैंड है हमारे शरीर का। लीवर लीवर का वजन जो होता है वो एक से मतलब डेढ़ से दो के जी के बीच होता है लीवर का वजन। लीवर को यकृत कहा जाता है और यकृत हमारे शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। और याद रखना है कि यकृत में प्रोटीन का निर्माण होता है, जैसे कि फाइब्रिनोजेन यानी फिब्रिनोजेन प्रोटीन और हिपेरिन प्रोटीन का निर्माण जो है वो लीवर में लीवर में होता है। ठीक है, इसके अलावा याद रखना है कि लीवर में मृत आरबीसी को नष्ट करने का काम जो है वो भी लीवर के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा लीवर में क्या होता है, थोड़ा मात्रा में अल्कोहल, तांबा और विटामिन को भी संचित करके रखा जाता है। तो उम्मीद करेंगे आपको लीवर के बारे में समझ में आ गया होगा, लीवर लार्जेस्ट ग्लैंड है। इसके अलावा अग्नाशय, अग्नाशय क्या है, दूसरी सबसे बड़ी ग्रंथि है, सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड है। या ये सब आप पढ़ चुके हैं। तो दूसरा सबसे बड़ा ग्रंथि बोलेगा तो याद रखेंगे सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड जो है ये क्या है, अग्नाशय या पेनक्रियाज का दूसरा सबसे बड़ा ग्रंथि है, ठीक है। और इसको क्या कहा जाता है, इसको अंतःस्रावी और बहिर्स्रावी दोनों प्रकार का ग्लैंड कहा जाता है। तो अग्नाशय जो है वो अंतःस्रावी और दोनों अंतःस्रावी और बाह्यस्रावी दोनों प्रकार के अग्नाशय जो होते हैं वो क्या करते हैं, दोनों प्रकार के ग्लैंड होते हैं और ये मानव शरीर का दूसरा सबसे बड़ा ग्लैंड है। इसके अलावा अग्नाशय से अग्नाशयी रस निकलता है और साथ में याद रखेंगे इसमें बहुत सारा पाचन होता है जो भोजन को पूर्ण रूप से पचाने में मदद करता है। इसलिए एंजाइम क्या है, एंजाइम याद रखेंगे, एंजाइम एक प्रकार का प्रोटीन होगा, ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करेंगे आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। स्प्लीन को क्या कहा जाता है, आप कमेंट करेंगे स्प्लीन को क्या कहा जाता है, या आप कमेंट करेंगे, ठीक है। अगला सवाल है, in human body cartilage is found in, मानव शरीर में कार्टिलेज जो होता है वो किस अंग में उपस्थित होता है, ये आपसे पूछ रहा है। तो आप जानते होंगे मानव शरीर में जो कार्टिलेज होता है वो नाक में स्थित होता है। In human body cartilage is found in, cartilage कहाँ पाया जाता है, नाक में पाया जाता है, याद रखेंगे। नाक का जो कार्टिलेज उपास्थि है वो क्या होता है, अब वो क्या होता है, याद रखेंगे। क्वेश्चन क्या था, याद रखेंगे, हमारे शरीर में किस अंग में उपास्थि होता है, तो नाक, नाक में क्या होता है, कार्टिलेज होता है, उपास्थि होता है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, carrot is a rich source of vitamin, carrot जो है वो किसका रिच सोर्स है, तो आप सभी जानते हैं कैरोट जो है विटामिन ए का रिच सोर्स है। विटामिन ए जो होता है वो प्रचुर मात्रा में कैरोट में मिलता है, गाजर में प्रचुर मात्रा में विटामिन ए मिलता है। तो याद रखना है विटामिन ए का संपूर्ण स्रोत या विटामिन ए का जो संपन्न स्रोत है, ठीक है, वो क्या है, गाजर है, कैरोट है, ठीक है। तो विटामिन ए कैपिटल लिख लेंगे आप, विटामिन ए, ठीक है। चलिए अगला सवाल को देखते हैं। अगला सवाल आपके लिए है और ये होमवर्क रहेगा, आपको इसका आंसर करना है कि blood pressure is high in the, यानी रक्तचाप जो होता है वो निम्न में से किसमें उच्च होता है, यानी ब्लड प्रेशर जो है वो किसमें उच्च होता है आपको बताना है, कमेंट करना है। तो ब्लड प्रेशर को मापा कैसे जाता है, स्फिग्मोमैनोमीटर द्वारा ब्लड प्रेशर को मापा जाता है। रक्त परिसंचरण की खोज किसने की, विलियम हार्वे ने की थी, याद रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा पल्मोनरी धमनी के बारे में याद करेंगे, पल्मोनरी धमनी जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड युक्त रक्त एवं पल्मोनरी सीरा में ऑक्सीजन युक्त रक्त होता है, ठीक है, तो ये याद रखेंगे। उम्मीद करेंगे आप इस सवाल का आंसर कमेंट करेंगे। यह सवाल आपका होमवर्क रहेगा। Blood pressure is high in the, रक्तचाप निम्न में से किस में उच्च होता है, ठीक है। तो आपको इस सवाल का आंसर कमेंट करना है, यह सवाल आपका होमवर्क रहेगा। तो चलिए इसी के साथ विदा लेने का समय आ गया है। जो भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं उनसे आग्रह करेंगे आप वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। तो इसी के साथ आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करते हैं।